यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। एक विषय अभी पिछले दो तीन दिन से लगातार चल रहा है और ख़ासतौर से कल जब यूएस ने, यूएस के विदेश मंत्री पोम्पियो ने एक स्टेटमेंट दिया कि हम अपनी सेनाएं एशिया में भेज रहे हैं और चीन की ये जो ज़ातियाँ हैं भारत के ख़िलाफ़, इन ज़ातियों और उसके अपने पड़ोसी देशों के साथ जैसे बदनीयती है उसको ध्यान में रखते हुए इनको सुरक्षा की आवश्यकता है, हम सुरक्षा देंगे। चीन की विस्तारवादी नीति को हम खूब समझ गए हैं, पूरा विश्व समझ गया है कि चीन अपनी विस्तारवादी नीति, वही जो कम्युनिस्ट मॉडल है संसार पर एक क्षत्र राज्य होने का, उसके लिए वो पूरा प्रयास करता है और पूरी ताकत से लगा रहा है। कल वाला जो मैंने एक लेक्चर पब्लिश किया था कल शाम को, उस शाम को या दोपहर को मैंने पब्लिश किया था, उस लेक्चर में मैंने बताया कि कम्युनिस्ट कैसे पूरे वर्ल्ड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वहाँ के लोगों को परचेज़ करते हैं, वहाँ अपना विस्तार करते हैं। उसके बाद एक लेक्चर में मैंने ये बताया कि किस प्रकार से राहुल गांधी, सोनिया गांधी या राजीव गांधी फाउंडेशन के माध्यम से उन्होंने भारत को परचेज़ किया, भारत के पॉलिटिशियंस को परचेज़ किया। सरकार बनने के बाद उनके साथ बैठकें होनी शुरू हुई और धीरे-धीरे करके उन्होंने जो पेमेंट डाले उसके एवज में भारतीय ज़मीन और भारत का व्यापार चीन ने ख़रीदा। भारत को तो लाभ नहीं हुआ, लेकिन परचेज़ हुई है तो एक पार्टी को तो लाभ हो ही गया। और उससे पहले उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टियों को परचेज़ किया था। ये जगजाहिर हो चुका है कि चीन बदनीयती रखता है और चीन ये मॉडल इस्तेमाल करता है। लेकिन जो न्यूज़ें आ रही हैं कि अमेरिका अपनी फ़ौजें भेज रहा है, और कल जो एनालिसिस मैंने कई चैनलों पर देखी उससे मालूम पड़ा कि चीन के या पूर्वी एशिया में उनके बीस ठिकाने बने हुए हैं। जापान ऑलरेडी वो नाइनटीन फोर्टी फाइव से नाइनटीन फोर्टी फोर से उनके कब्जे में है। जापान में, जापान के साथ उनकी ट्रीटियां हैं कि जापान अपनी फोर्सेस कम रखेगा, केवल इंटरनल फोर्सेस रखेगा, बाकी की फोर्सेस जो हैं वो अमेरिका की होंगी पर्ल हार्बर घटना के बाद। साउथ कोरिया में उनकी फोर्सेस हैं, इस प्रकार ताइवान के चारों ओर उनकी फोर्सेस हैं। यानी कि हमारे लिए खुशखबरी ये है कि चीन चारों ओर से अमेरिका से घिरा हुआ है। अच्छी बात है, इसमें आ, हमारे लिए तो बड़ा लाभ है। लेकिन हमको एक चीज़ ज़रूर विचार करनी पड़ेगी कि क्या अमेरिका का क्या इंटरेस्ट है। अमेरिका केवल मित्र देशों की बात करता है या अमेरिका का वही इंटरेस्ट है जो कभी यूरोप का हुआ करता था आठवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में, सत्रहवीं, अट्ठारहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं, अट्ठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में। और इन शताब्दियों में ब्रिटेन ने, हॉलैंड ने, फ्रांस ने और बेल्जियम ने, स्पेन ने, इन लोगों ने पूरे वर्ल्ड पर कैसे कब्जा किया। हम अपना इलस्ट्रेशन एटलीस्ट ऑथेंटिकेटेड तरीके से बता सकते हैं। भारत का इलस्ट्रेशन ऑथेंटिकेटेड तरीके से है।
और ऑथेंटिकेटेड तरीके से ये है कि जिस समय मुग़लों का शासन जा रहा था और मुग़लों के शासन के ऊपर भारतवर्ष में किसी न किसी प्रकार से अब मराठा शासन इस्टेब्लिश हो चुका था, दिल्ली में मराठा पहुंच चुके थे। उधर कलकत्ते से अंग्रेज आया, पहले अंग्रेज इधर मसूलीपत्तनम से आया, सफल नहीं हुआ वह पश्चिमी भारत से, फिर वो नॉर्थ ईस्ट से आया और कोलकाते से उसने एंट्री मारी क्योंकि दिल्ली की सत्ता से वो काफ़ी दूर था। और उसने जब इधर मुग़ल कमज़ोर हुए तो उसने मुग़लों से कुछ सब्सिडरी लेनी शुरू की। भारतवर्ष में जब मुग़ल समाप्त हुए तो मुग़लों की टेरिटरी उनके आने के बाद लगभग साढ़े छः सौ रियासतों का, जिस समय अंग्रेज जा रहा है उस समय साढ़े छः सौ रियासतों का पर उसका आधिपत्य है और भारत साढ़े छः सौ रियासतों में बटा हुआ है। अब ये इतने सारे राजा अगर इकट्ठे मिल जाते क्या अंग्रेज से नहीं लड़ सकते थे? क्या लड़ सकते थे? अठारह सौ सत्तावन का युद्ध हुआ, क्या अंग्रेज से नहीं लड़ सकते थे? क्या अंग्रेज से लड़े, सारे मिलकर लड़े, लेकिन हमारे यहाँ सिंधिया जैसे गद्दार भी थे जिनकी वजह से हम हारे। अब सवाल ये आता है कि अंग्रेजों ने पॉलिसी क्या अपनाई कि इन सभी राज्यों पर राजा भी बैठा रहा और अंग्रेजों ने कब्जा भी हिंदुस्तान पर कर लिया। हम अगर 1926 के एक कम्युनिकेशन हैदराबाद के निज़ाम और गवर्नर जनरल के बीच के कुछ लेटर्स का कम्युनिकेशन देखें तो पैरामाउंसी स्टैब्लिश करने की वो बात करता है। मैं इसको इसलिए बता रहा हूं कि इसको अमेरिका के साथ जोड़ने की जरूरत है आज की तारीख में। अगर हमने ना जोड़ा और भारत सरकार, हालांकि अभी तक भारत सरकार कंफर्म है और भारत की वो सरकार है, उन लोगों की सरकार है जिनके प्रमुख अटल बिहारी वाजपेयी जी से ज़मीन मांगी थी, लैंड मांगी थी और यहाँ भारत में एक अपना अड्डा बनाने की जगह मानी मांगी थी जिस समय अफगानिस्तान का युद्ध हो रहा था और अटल जी ने जगह देने से मना कर दिया था। इवन वो ये कहते थे कि हमें एक पेट्रोल स्टेशन दे दो जहाँ से हम फ्यूल ले सकें या हमने प्लेन खड़े कर सकें, अटल जी ने मना कर दिया था। उन्होंने कहा नहीं, हम आपके साथ हैं टेररिज्म के खिलाफ, लेकिन हम अपनी लैंड नहीं दे सकते। अमेरिका को लैंड नहीं दी थी, अमेरिका को कोई यहाँ पर बेस नहीं बनाने दिया था, जबकि वो हमारी भी आवश्यकता थी, लेकिन अटल जी ने साफ मना किया था। उस समय अटल जी की सरकार थी, क्योंकि वो भी जानते थे कि अमेरिका ने आज तक जहाँ कहीं भी बेस बनाया वो ज़मीन खाली की ही नहीं। तो विश्व में ऐसा कहा जाता है कि अमेरिका के एक ढाई सौ से ऊपर बेस बने हुए हैं पूरे वर्ल्ड में, यानी कि अमेरिका अगर एक क्षेत्र किसी समय इन स्थानों को कब्जा करना चाहे और भविष्य में ये देश कमज़ोर हो तो वो कर सकता है। अब मैं बताता हूँ, उस पर आता हूँ कि अंग्रेज़ों ने, क्योंकि अंग्रेज क्योंकि इंग्लैंड और ब्रिटेन की बहुत अच्छी मित्रता है और इंग्लैंड जो है वो ब्रिटेन की ही टोटल पॉलिसी इस्तेमाल करता है, ब्रिटेन का डेटा इस्तेमाल करता है। तो भारत में वो कैसे चल रहा था? भारतीय उपमहाद्वीप में उस समय साढ़े छः सौ सात सौ टुकड़े रहे होंगे स्टेटों के। अंग्रेज क्या करता था, ट्रीटियां करता था, उन ट्रीटियों को सब्सिडरी ट्रीटी कहते थे, क्योंकि ये जो सात सौ राजा थे ये सारे आपस में लड़ रहे थे।
जनता को कोई मतलब नहीं था, जनता उसमें भागीदारी नहीं कर रही थी। अठारह सत्तावन की क्रांति भी हम इसलिए हारे क्योंकि जनता उसने पार्टिसिपेट नहीं किया। महाराणा प्रताप को भी अगर वापस आना पड़ा तो इसलिए क्योंकि जनता पार्टिसिपेट नहीं कर रही थी हल्दी घाटी में। तो जनता को कोई मतलब नहीं होता था, राजाओं का कर्तव्य था राजा लड़ें। आज भी हमारे देश में ऐसे ही चल रहा है कि सरकार लड़े, बाकी तो सोनिया गांधी, राहुल गांधी, ये गांधी, वो गांधी और जितने ये फर्जी गांधी हैं वो सारे सिर्फ स्टेटमेंट दे रहे हैं। और उधर ये संभव है कि वो डेटा चाइना को ट्रांसफर कर रहे हों, उनकी पीछे का इतिहास देखने, देखने को मिला है। तो सवाल ये पैदा होता है कि अंग्रेज ने भारत पर कब्जा कैसे किया? अंग्रेज क्या करता था, जब उसने आ, दो युद्ध जीत लिए, एक प्लासी का युद्ध जीत लिया, बिलग्राम का युद्ध जीत लिया। युद्ध जीतने के बाद उन्हें शाह आलम के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। शाह आलम अब वेतन भोगी हो चुका था, दिल्ली की गद्दी पर बैठता था, वेतन भोगी हो चुका था, लेकिन वो बाकी रेवेन्यू वसूल करने लगे थे। फिर उन्होंने जब यहाँ सत्ता परिवर्तन करवाया मुगलों, मुगलों ने, मुगलों का, फिर उन्होंने उधर बंगाल, मिदनापुर, उड़ीसा और उधर की जमीन का रेवेन्यू वसूलिंग ले ली, यानी कि इनसे इजाज़तनामा ले लिया। बैठा वहाँ भले ही आ, आ, नवाब था, लेकिन ये ले चुके थे। इसीलिए मीर कासिम, मीर जाफ़र का प्रकरण वहाँ पर हमने सबने पढ़ा होगा कि कभी मीर कासिम को बिठाया तो कभी मीर जाफ़र को बिठाया, तो फिर कभी मीर कासिम को बिठाया तो फिर मीर जाफ़र को बिठाया, ये सब अंग्रेज करता रहा। फिर अब अंग्रेज के पास अच्छी उत्तम क्वालिटी की फौज थी और राजा आपस में लड़ते थे। तो अंग्रेज जो एक राजा से कॉन्ट्रैक्ट उसने किया और कॉन्ट्रैक्ट कहा किया कि भाई फौज हमारी ले लो, फौज का खर्चा आप उठाओगे, हमारी फौज ले लीजिए, हमारी फौज का खर्चा आप उठाइए और आपके लिए ही मेरी फौज लड़ेगी, ट्रेंड हम करेंगे। यानी कि कॉमर्शियल फौजें अंग्रेजों ने हमारे राजाओं को देनी शुरू की। अब राजा के लिए तो अच्छा था कि भाई उसको फौज पर जितना मेंटेनेंस का पैसा चाहिए होता वो कम मिलेगा, प्रोफेशनल आर्मी मिल रही है, प्रोफेशनल हथियार मिल रहे हैं और हमारे लिए लड़ने को तैयार है अंग्रेज। तो हमारे राजाओं ने उनको अपना बेस दे दिया, यानी कि राजधानी में जगह दे दी कि भाई यहां पर आप रहिए, और उनको एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स दे दी क्योंकि ये तो रक्षक हैं, जैसे सेनापति को कभी हुआ करती थी, ये रक्षक हैं, इनको महल में आना जाना ये सब होगा। धीरे धीरे करके उन्होंने हमारी राजाओं की जो प्रोफेशनल आर्मी थी वो आर्मी रिड्यूस करना शुरू कर दिया और अपनी आर्मी बढ़ानी शुरू कर दी। पैसा राजा देता, खर्च राजा देता, लेकिन राजा के अगल बगल के जो राज्य हैं उन राज्यों से बचने के लिए वो अंग्रेजों के साथ ट्रीटी करते हैं। इन ट्रीटियों को सब्सिडरी ट्रीटी कहा गया। अब जब राजा से उन्होंने, राजा की फौजें जब खत्म हो गई तो फौज तो केवल उनकी रह गई, तो राजा के ऊपर दबाव बनाना शुरू कर दिया कि आप उनके अनुसार जो वो कहेंगे वही करेंगे। आपको अगर देखना हो तो झांसी की एक ट्रू मूवी आई थी, आ, मणिकर्णकम करके कुछ ऐसा, मणिकर्णिका। तो वो मूवी हम देखेंगे तो अपने को समझ आएगा कि कैसे चलता है। वैसे तो इतिहास लिखा हुआ, आप व्हाइट पेपर भारत सरकार ने 1950 में पब्लिश किया था, होम मिनिस्ट्री ने, उसको आप पढ़ेंगे तो उसमें पूरी डिटेल दी हुई है कि अंग्रेजों ने भारत पर कब्जा कैसे किया था, क्या उनकी पॉलिसी थी। ऐसे एक राजा को कर लिया, फिर दूसरे राजा को कर लिया, फिर तीसरे राजा को कर लिया, चौथे राजा को कर लिया। अब चूंकि इस राजा के पास अपनी फौज नहीं है और उनकी फौज बढ़ती जा रही है और देश में हर स्टेट में उनकी फौज बढ़ती जा रही है, तो अब कोई भी राजा इस स्थिति में भविष्य में नहीं रहेगा या नहीं है कि वो अंग्रेज का विरोध कर सके। और अंग्रेजी फौजें धीरे धीरे बढ़ती चली गई। धीरे धीरे उन्होंने एक रेजिडेंट अपॉइंट करना शुरू कर दिया। रेजिडेंट का मतलब होता था कि वो राजा का सलाहकार होगा, राजा नहीं सलाहकार मांग रहा, लेकिन वो जबरदस्ती अपना एक सलाहकार बिठा रहे हैं जो राजा के दरबार में बैठेगा, राजा कोई डिसीजन लेगा तो राजा के दरबार में बैठेगा। ये ट्रीटियां उन्होंने पूरे देश से कर डाली। अभी भी राजाओं को ये लग रहा था कि नहीं अंग्रेज हमारा मित्र है, अंग्रेजों के साथ वो आखेट करते, अंग्रेजों के साथ वो खेल खेलते। लेकिन जब राजाओं के ऊपर उन्होंने दबाव बनाना शुरू किया, क्योंकि अंग्रेज की मुख्य पॉलिसी थी भारत का बाजार को कैप्चर करना और भारत से पैसे को लेकर माइग्रेट करना, उसको इंग्लैंड भेजना। राजा को जब एहसास होना शुरू हुआ कि अंग्रेज तो ये खेल खेल रहा है, राजाओं ने विरोध किया तो राजाओं को बुरी खानी पड़ी। इवन हड़प नीति आ गई और हड़प नीति में गवर्नर जनरल ने यह कह दिया कि जिनके अपना वंश नहीं होगा, जिनके अपने संतान नहीं होगी, वो उत्तराधिकारी नहीं हो पाएगा, उसका उत्तराधिकारी अंग्रेज सरकार होगी, गवर्नर जनरल आ जाएगा। झांसी का प्रकरण यही था, झांसी यहीं से शुरू हुआ था। इस तरह उन्होंने पूरे देश के साथ ट्रीटियां करके पूरे देश की इकोनॉमी और पूरे देश की आर्मी और पूरे देश का एडमिनिस्ट्रेशन अपने कब्जे में कर लिया धीरे धीरे करके। तो अब वो दो प्रकार से एडमिनिस्ट्रेशन चला रहे थे। एक तो वो राज्य था जिस हिस्से में वो प्योर शासन कर रहे थे, जिसको आप ब्रिटिश इंडिया कहते हैं। ब्रिटिश इंडिया के दो हिस्से हुए, जिसमें डोमिनियन ऑफ इंडिया और डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान बना। और इसके बाद साढ़े छह सौ लगभग रियासतें बाकी थीं। उन छह सौ बासठ लगभग रियासतों में राजा बैठे हुए थे, लेकिन आफ्टर ऑल फाइनल कब्जा अंग्रेजों का था। मतलब देखने में तो राजा सामने फ्रंट में था, लेकिन हकीकत में अंग्रेज के पास कब्जा था। तो क्या व्यवस्था उसने की? निजाम ने 1926 में गवर्नर जनरल को चिट्ठी लिखी और उसने कहा कि देखो हमारी आपकी ये ये ट्रीटी है, इससे ज्यादा आप नहीं कर सकते, इसलिए हमारी ट्रीटी के अनुसार आप बिहेव करें। गवर्नर जनरल ने उसको चिट्ठी वापस लिखी और दिल्ली के गवर्नर जनरल ने उनको कहा कि देखिए श्रीमान जी, आपके साथ जो कोई भी ट्रीटी हो, ब्रिटिश हितों के ऊपर आपका कोई हित नहीं है, आप इंडिपेंडेंट नहीं हैं, आप सॉवरेन नहीं हैं, आप स्वायत्त हैं, एक लिमिट के अंदर आप अपना काम करिए, लेकिन आप हमारे ऊपर प्रिवेल नहीं कर सकते, ट्रीटी चाहे कुछ भी हो, और हम पैरामाउंट पावर हैं।
यहां से पैरामाउंसी शब्द इस्तेमाल होना शुरू किया कि हम पैरामाउंट पावर हैं, कुछ भी कोई भी ट्रीटी हो, आप कितने भी स्वतंत्र हो, हमारी आपकी कोई भी बात हुई हो, लेकिन फोर्सेस पूरे देश में हमारी हैं, आज की तारीख में हम पावरफुल हैं। और हम सब जानते हैं कि जो बलवान होता है, बल समर्थ का कोई दो नहीं कोई दोष गोसाई, ये तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है कि समर्थ का कोई दोष नहीं होता, यानी कि शक्तिमान व्यक्ति का कोई दोष नहीं होता। इस तरह उसने पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा किया और यही पॉलिसी अपनाते हुए उसने छप्पन से ऊपर देशों में अपना बेस बनाया और बेस बनाकर उन पर कब्जा किया और उनकी इकोनॉमी ले गए। क्या हम आज की तारीख में अमेरिका को उसी पैटर्न पर चलता नहीं देख रहे हैं कि अमेरिका मित्र देशों के नाम से वहां दोस्ती करता है, दोस्ती करने के साथ उनको गले मिलता है, गले मिलने के बाद उनको फोर्सेस देता है और वो कंट्री अपने पड़ोसी जस्ट एनिमी से बचने के लिए उन फोर्सेस का, उन फोर्सेस को अपनी लैंड देते हैं और वहां बेस बना लेते हैं। अब अमेरिका ने अगर बेस बना लिया तो आप मुझे बता दीजिए कि खाली करने वाला कौन है और कौन खाली करवाएगा, कैसे खाली करवाएगा? अंग्रेजों ने जब बेस बना लिया था किसी स्टेट के अंदर तो किसने खाली करवा पाया? कोई खाली नहीं करवा पाया। बहुत सारे आंदोलन देश में हुए। यूएनओ में अगर स्टालिन यूएस ना अड़ा होता और यूएनओ में ये पॉलिसी पास ना की होती कि उपनिवेशवाद खत्म करना है तभी यूएनओ बनेगा, तो शायद हम कभी भी स्वतंत्र ना हो पाते। आज भी उन छप्पन देशों पर, सत्तावन देशों पर अंग्रेजों का कब्जा होता और कहते थे कि अंग्रेज का कभी सूर्यास्त नहीं होता। आज अमेरिका की वही सिचुएशन है कि अमेरिका का सूर्यास्त नहीं होता। जहां जहां उनका बेस है, पूरे संसार में उनके बेस बने हुए हैं, उनका सूर्यास्त नहीं होता। इन कंट्रियों में पैसा देना, इन कंट्रियों में फौजेस देना, ये सेम अंग्रेज ने हमारे यहां किया सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में और अठारहवीं शताब्दी में। और उसके बाद वहां की इकोनॉमी पर कंट्रोल करना, वहां के जो टैक्सेशन व्यवस्था है, वहां का जो बजट है, वहां जो इकोनॉमिक व्यवस्था है, उन मिनिस्टर्स को इन्फ्लुएंस में लेना और फिर अपने मातहत बिल पास करवाना। चीन ने जो किया वो इकोनॉमी कवर करते हैं, पैसा देकर कवर कर रहे थे देशों को, लेकिन अभी उनकी फौजें वहां तक नहीं पहुंची। अमेरिका चीन का डर दिखाकर या अमेरिका यूएसएसआर का डर दिखाकर उस एशिया के क्षेत्र में वो जो खाड़ी देश अपने आप को बड़ा शहंशाह आलम मानते हैं, खाड़ी के आधे देशों में अमेरिकन आर्मी पड़ी हुई है। उनको एक अवसर मिला, उनको इराक का तेल चाहिए था, अवसर मिला, उन्होंने इराक पर कब्जा कर लिया। उनको कुवैत का तेल चाहिए था, अवसर मिला, उन्होंने कुवैत पर कब्जा कर लिया। उनको अवसर मिला तो वो सऊदिया, यूएई, ये सब उनके धीरे धीरे करके इन्फ्लुएंस में आ गए। और आज वहां का तेल अमेरिका के अनुसार निकलता है। इराक में भले ही इराक की सत्ता हो, लेकिन हकीकत क्या है कि फाइनल सत्ता तो अमेरिका की है।
अफगानिस्तान में भले ही सत्ता अफगानियों, सत्ता पर अफगानी बैठे हों, फोर्सेस यूएस की पड़ी हुई हैं और इकोनॉमी यूएस कंट्रोल करता है, यूएस की कंपनियां वहां काम करती हैं। हमारे यहां भी ईस्ट इंडिया कंपनी जब आई थी तो इन कंपनियों को हो लाभ सीधा गया और भारत पर कब्जा कर लिया था। ये मुझे लगता है ये इतिहास अटल जी को मालूम था, इसलिए अटल जी के समय पर जब अफगानिस्तान का युद्ध अमेरिका का हो रहा था तो अमेरिका कहते कहते हट गया कि हमको बेस दे दीजिए, हमने उनको बेस नहीं दिया। पाकिस्तान ने उनको बेस दिया, उन्होंने कभी खाली नहीं किया। पाकिस्तान में आज भी अमेरिका का इन्फ्लुएंस है, अमेरिका के बगैर पाकिस्तान नहीं चल सकता। अब वो पाकिस्तान तो इसलिए छोड़ना चाहते हैं क्योंकि इंडिया जैसा उनको स्ट्रांग पार्टनर मिल रहा है और इंडिया अगर उनके चक्कर में किसी तरह धोखे से भी आ जाए कि उनको एक बेस दे दे, इसलिए वो सारा ये कर रहे हैं, अपनी आर्मी स्वयं से भेज रहे हैं। मैं कह रहा हूं कि आज की तारीख में चीन को समाप्त करना आवश्यक है, इसमें कोई शक नहीं। आज की तारीख में चीन को समाप्त ना किया तो भारत की सॉवरेंटी के ऊपर खतरा लगातार खड़ा रहता है, अगल बगल के देशों पर भी खड़ा रहता है, जिस प्रकार उन्होंने कब्जा किया है। और छोटे से नेपाल का तो अब नंबर ही आ गया है, लगता है ऐसा कि नेपाल का नंबर बस अगला वाला है। लेकिन अमेरिका बहुत लॉन्ग लाइफ देखकर चल रहा है और चूंकि दोनों की पॉलिसी एक सी है, दोनों ही विस्तारवादी हैं, दोनों ही कब्जा करना चाहते हैं, दोनों ही इकोनॉमिक कब्जे के माध्यम से आए हैं, इसलिए कम्युनिस्ट वर्सेस अमेरिका सदैव से रहा है, क्योंकि दोनों एक ही तराजू के दो धड़े हैं, दोनों का एक ही प्रकार का उद्देश्य है, ऐसा देखने में आता है। सच्चाई क्या है ये तो अमेरिका ही जानता होगा। इसलिए मुझे लगता है कि हमारे न्यूज चैनल जो अमेरिका को खूब बजा रहे हैं और बता रहे हैं कि उनके ये सौ बेस बने हुए हैं और चीन के चारों ओर और एशिया में ये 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 बेस बने हैं, प्रशांत महासागर में उनका पोत खड़ा हुआ है, हिंद महासागर में उनका पोत खड़ा हुआ है, ये डिफेंस पोत बने हुए हैं, उन्होंने कृत्रिम टापू बनाकर भी वहां पर खड़े हो गए हैं। इस पर बड़े सोच विचार करने के बाद ही सरकार को स्टेप लेना चाहिए और हमारे देश को भी ये बात समझनी चाहिए कि ये दोनों ही विस्तारवादी हैं। अंग्रेजों ने कब्जा इसी इंस्ट्रूमेंट से किया था और फिर यूएनओ बनने तक उन्नीस सौ सैंतालीस तक हम रहे और वो जाने जाते जाते भी नेहरू जैसा हमको उत्तराधिकारी दे गए जिसने अंग्रेजी शासन ही भारत में काबिज रहा। अब पहली बार दो हज़ार चौदह में पूर्ण रूप से हिंदू शासन आया है, इसलिए भारत में भी बड़े लोगों को पेट में दर्द हो रहा है और पूरे विश्व को पेट में दर्द हो रहा है। कम्युनिस्टों को भी समस्या है और अमेरिकन्स को भी समस्या है, देखने में वो कैसा भी कहें, ये मुझे लगता है। मैं सरकार में नहीं हूं इसलिए बहुत अच्छी तरह से मैं नहीं बता सकता, मैं सरकार का भागीदारी नहीं हूं इसलिए अंदर क्या चल रहा है मैं नहीं बता सकता, लेकिन देखने में जो लगता है वो वो बिल्कुल साफ दिख रहा है कि अमेरिका इतने बेस संसार भर में फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी आर्मी क्यों किसी के ऊपर डालता है।
ये सब्सिडरी फोर्सेस तो नहीं है जो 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 इंग्लैंड की रही थी। अगर ये वैसी सब्सिडरी फोर्सेस हैं तो ये बड़ा खतरा है। सत्तावन देशों पर कब्जा, छप्पन देशों पर कब्जा अंग्रेजों का था। अब अंग्रेज अमेरिका के मोड से, अमेरिकन साइड से आने वाले हैं क्या? मुझे लगता है भारत ये गलती बिल्कुल नहीं करेगा। इसीलिए अभी भी जितने स्टेटमेंट यूएस से आ रहे हैं, भारत सरकार ने उसके सपोर्ट में कोई स्टेटमेंट अभी तक नहीं दिया है और साफ कहा है कि हमारा और चीन का ये बायलेटरल इश्यू है, हम इसको सॉल्व करेंगे और स्वयं सॉल्व करेंगे, हम सक्षम हैं। लेकिन फिर भी यूएस जैसे इंग्लैंड लगातार, ईस्ट इंडिया कंपनी लगातार हमारे स्टेटों को कहा करती थी कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, जिस दिन बड़ा खतरा आता था उस दिन साथ देकर फिर वो हड़प लेते थे। वैसी मंशा कहीं अमेरिका की तो नहीं है। इन सब बातों पर हमको विचार करना चाहिए और भारत सरकार अभी तक इन परिस्थितियों पर है कि वो, मुझे लगता है कि उनको समझ में आ रहा है कि किस प्रकार से अमेरिका पूरे विश्व पर कब्जा करता है और क्या उनकी पॉलिसीज रहती हैं। हम धीरे-धीरे करके विश्व के इन्फ्लुएंस से अब मुक्त होते जा रहे हैं। 2014 तक तो हमारी बिक्री हो रही थी। चीन के जो जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, सरकार बनने के बाद भारत में चीन की इंटेलिजेंस एजेंसियां भारत की सरकार के साथ बैठक कर रही थी। कांग्रेस पार्टी उनको उस समय जो सत्ता में थी, सोनिया गांधी उनको डिनर खिला रही थी इंटेलिजेंस एजेंसियों को। कभी आपने सुना है कि कोई इंटेलिजेंस एजेंसी किसी सरकार की पार्ट, जो जो पार्टी सरकार में हो उसके साथ बैठती हो, किसी दूसरे देश की इंटेलिजेंस एजेंसी? और वो अपनी एम्बेसी में लिखता भी है कि भाई ये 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 हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, ये भारत में आई है, राजीव गांधी फाउंडेशन के साथ उसने ये काम किया, ये प्रोग्राम रखा, और कैसे फ्री ट्रेड भारत और उसके साथ हो। और साथ में वो कहता है कि नहीं, चीन चीन और भारत के बायलेटरल संबंध अच्छे होने चाहिए। क्यों? क्योंकि अमेरिका से लड़ना है। ये चीन हमको भय दिखा रहा था और अमेरिका हमको चीन का भय दिखा रहा है, क्योंकि चीन की भी विस्तारवादी है और अमेरिका की तो पूर्णवादी नीति है। भारत सरकार बड़े प्रिकॉशन के साथ चल रही है, इसलिए ऐसा मत दिखाइए जिससे भारत सरकार प्रेशर में आ जाए और भारत सरकार अमेरिका के नज़दीक चली जाए और कहीं धोखे से हमने अमेरिका को बेच दे दिया तो हम हमसे ज़्यादा अमेरिका से ज़्यादा बुरा हमारा कोई नहीं कर सकता। इसलिए दोनों ही मेरे दुश्मन हैं, दोनों ही इक्वल दुश्मन हैं। दुश्मन से मतलब आज की तारीख में जो दिख रहा है, इसलिए इनसे बड़ी सावधानी पूर्वक नज़र मिलाकर, नज़र झुकाकर नहीं, नज़र मिलाकर हमको बात करनी चाहिए। और सहयोग अगर हम लेना चाहते हैं तो बेस बिल्कुल भी नहीं देना है। सहयोग हम लेना चाहते हैं, आप फाइटर प्लेन्स हमको बेचिए, आप अपने हथियार हमको बेचिए, हमारे पास बहुत बड़ी आर्मी है, आपके पास जो और इंस्ट्रूमेंट है वो हमको दे दीजिए, हम लड़ लेंगे अगर आपको लगता है तो। लेकिन आपकी आर्मी बेस बनाएगी, आपकी एयरफोर्स यहाँ बैठेगी, आपकी आर्मी यहाँ बैठेगी, आपके शांतिदूत यहाँ बैठेंगे, ये भारत सरकार स्वीकार नहीं कर सकती है।
मुझे लगता है इस पॉलिसी पर हमको चलना चाहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।